डियर फ्रेंड्स, ये हुआ है वार्षिक परीक्षा आपका सामाजिक विज्ञान का आज की डेट में। और चलिए इसके सॉल्यूशंस की बात करते हैं कि इसमें सॉल्यूशंस कैसे रहेंगे। और जो बच्चे इसका सॉल्यूशन देखना चाहते हैं, जिन्होंने ये पेपर भेजा है, उनसे मैं रिक्वेस्ट करूंगा कि वो कमेंट करना चाहें तो कमेंट कर सकते हैं कि उन्होंने कितना स्कोर हासिल किया। साथ ही साथ आप जैसे ही दसवीं में जाने वाले हैं, आपके लिए खुशखबरी है कि आपके हिस्ट्री का चैप्टर जो है राष्ट्रवाद का उदय यूरोप में जो हुआ था, फर्स्ट चैप्टर जो है, उसके हम थ्री डी वीडियो ला रहे हैं, जिसके माध्यम से आप वीडियो के माध्यम से यानी कि फिल्म के माध्यम से चैप्टर को समझने वाले हैं। इतिहास में पहली बार होगा, यूट्यूब के पूरे इतिहास में पहली बार होने वाला है ये चीज़ जो मैं अभी आपको देने वाला हूँ। After some days, within two to five days ये जो है चैप्टर कंप्लीट कर दिया जाएगा, क्योंकि इसमें अभी थोड़ा सा काम रह रहा है। और जैसे ही ये काम कंप्लीट होता है तो आपका यूट्यूब पे ये लॉन्च हो जाएगा। और ये पहली बार मैं बता रहा हूँ यूट्यूब के इतिहास में जो होगा हिंदी मीडियम के लिए, जो हमने राष्ट्रवाद का उदय का चैप्टर जो आपको डाला है, उसको देखने के बाद आपको यकीन हो जाएगा कि ये हिस्ट्री जो है ना, ये कुछ भी नहीं है आपके लिए। तो विश्वास दिलाता हूँ इस चीज़ को, अगर आप उस वीडियो को देखेंगे तो आपको पहली बार अपने आप पे गर्व होगा कि काश ऐसा कोई इंस्टीट्यूट अभी तक है ही नहीं और कोई भी ऐसा कॉलेज नहीं है, कोई भी ऐसा टीचर नहीं है जिसने इस चीज़ को करा हो। हमारी कड़ी मेहनत है, उसमें बहुत सारे लोगों को हमने इंक्लूड किया, सबसे हिस्ट्री के बारे में जाना, पहचाना और समझा। उसके बाद में इस चैप्टर को लिखना शुरू किया और फिर इसको लिखते लिखते एक मूवी को हमने डिज़ाइन कर दिया। तो आशा करता हूँ इस वीडियो को देखने के लिए आप उत्सुक होंगे और ये वीडियो जल्दी आने वाला है। जैसे आपके नाइन्थ क्लास के एग्जाम खत्म होने वाले होंगे उससे पहले ये वीडियो हाजिर हो जाएगा और इस वीडियो को देखना बिल्कुल ना भूलें अगर आप हिस्ट्री को अच्छे तरीके से जानना चाहते हैं, समझना चाहते हैं मूवी के माध्यम से। पहला जो क्वेश्चन है, निम्न में से रबी की फसल है। सभी को अच्छी तरह से पता है कि चना जो है रबी की फसल है, तो ये आंसर हो जाएगा आपका ख ऑप्शन राइट। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है देखिए ध्यान से, वुलर झील निम्न में से किस क्षेत्र में स्थित है? वुलर झील जो है आपकी, ये आपकी ऑटोमेटिकली बनी हुई थी, तो इसका आंसर हो जाएगा जम्मू एंड कश्मीर। यहाँ पे घ ऑप्शन आपका करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है इसमें पूछा गया है आपसे, प्राथमिक क्षेत्र के अंतर्गत आती है। प्राथमिक क्षेत्र के अंतर्गत देखो कृषि भी आती है, वानिकी भी आती है और पशुपालन भी आता है। तो यहाँ पे क्वेश्चन में क्या मिस्टेक है कि प्राथमिक क्षेत्र के अंतर्गत नहीं आती है, यहाँ पे नहीं लिखना चाहिए था, यहाँ पे क्वेश्चन में मिस्टेक है। और वो जो चीज़ नहीं आती है वो है बैंकिंग। बैंकिंग जो है सेवा क्षेत्रक है और ये थर्ड वाले तृतीयक क्षेत्रक में आती है, ठीक है। तो बाकी जो है ये फर्स्ट क्षेत्र, प्रथम क्षेत्रक में आती है, ये भी आपका जो है फर्स्ट आपका आता है फर्स्ट क्षेत्रक में, यानी कि प्रथम क्षेत्रक में, ये भी आपका फर्स्ट क्षेत्रक में आता है। और आपको थोड़ा सा मैं बता दूं, जितने भी सेवा क्षेत्रक होते हैं वो थर्ड सेक्टर में आते हैं, ठीक है, तृतीय क्षेत्रक में आते हैं। और जो आपके प्रकृति से संबंधित होते हैं, जैसे कृषि जो है प्रकृति से आप करेंगे, वानिकी यानी कि जो आप जंगल में जो हम आ, शिकार वगैरह करते हैं, जो भी हम वन से संबंधित काम करते हैं, वो भी प्रकृति के ऊपर निर्भर है और पशुपालन भी प्रकृति के ऊपर निर्भर है, ठीक है ना। तो ये सारे के सारे फर्स्ट क्षेत्रक में आते हैं। लेकिन यहाँ पे क्वेश्चन में मिस्टेक है। अगर ये क्वेश्चन पूछता कि प्राथमिक क्षेत्र के क्षेत्र के अंतर्गत नहीं आती है, वो कौन सी चीज़ है, वो है आपका बैंकिंग। लेकिन यहाँ क्वेश्चन मिस्टेक है, तो यहाँ पे आपको बोनस मार्क्स मिलते हैं, आपका टीचर इसको बोनस मार्क्स में काउंट करेगा। अच्छा, लोकतंत्र की विशेषता नहीं है, तो लोकतंत्र में देखिए शासन का एक रूप जो होता है, इसमें जनता जो है शासकों को चुनती है, बिल्कुल सही बात है। तो ये तो कथन सही है, इसको हम गलत नहीं करेंगे, हमें नहीं में गलत लगाना है तो मैं गलत लगाने वाला हूँ, ठीक है। स्वतंत्र एवं निष्पक्ष चुनाव मुकाबला होता है, बिल्कुल सही बात है। स्वतंत्र और निष्पक्ष चुनाव मामला होता है, इसमें किसी को नहीं कि भाई मेरा रिश्तेदार है उसको वोट दे दो, ऐसा नहीं होता है। और एक व्यक्ति और एक वोट और एक मोल होता है, ठीक है, तो ये भी सही है। एक व्यक्ति का एक ही वोट होता है, उसका एक मोल होता है, ठीक है, ये भी सही है। वंशानुगत शासन प्रणाली नहीं होती है, ये गलत है इसमें, यानी कि जो राजा है, जो निरंकुशवाद जिसको हम पढ़ेंगे, अभी मैंने बताया यूरोप में राष्ट्रवाद का उदय, टेंथ क्लास का हिस्ट्री का पहला चैप्टर जो हम पढ़ेंगे वीडियो के माध्यम से, मूवी के माध्यम से, उसमें हम देखेंगे निरंकुशवाद या वंशानुगत शासन प्रणाली क्या होती है। तो यहाँ पर जो विशेषता नहीं है उस बात के हम बात पुष्टि करें तो वंशानु वंशानुगत शासन यानी कि जो राजाओं का शासन है जिसको हम निरंकुशवाद बोलते हैं, वो इसमें नहीं होता है। इसमें किसी के बाप की नहीं चलती, इसमें जो है आपके पूरे के पूरे संसार की चलती है, यानी कि पूरे भारतवर्ष की चलती है, पूरे देश की चलती है, ठीक है। यहाँ पर ये जो ऑप्शन है कथन जो मैंने ब्रैकेट लगाया है ये सही है इस क्वेश्चन के हिसाब से, जो इसकी विशेषता नहीं है। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है, वर्सराय की संधि की गई। वर्सराय की संधि कब की गई, ये सन आपको बताना है, डेट साथ में लिखी गई है। तो वर्सराय की संधि जो की गई थी ये की गई थी आपकी 28 जून सन 1919 में। तो यहाँ पे जो है खा ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। बच्चे मुझे कमेंट करके जरूर बताएँ कि उनका कितना आंसर सही है। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है उसकी बात करते हैं। यहाँ पे पांच ही क्वेश्चन केवल एमसीक्यू के पूछे गए थे। उसके बाद जो है रिक्त स्थानों की पूर्ति में छह से दस तक के क्वेश्चन आपसे पूछे गए हैं, जिसमें पहला क्वेश्चन है खाली स्थान प्रथम विश्व युद्ध में मित्र राष्ट्रों के खेमे में शामिल था, और ऑप्शंस दिए गए हैं। तो मित्र मित्र राष्ट्रों के जो खेमे में शामिल था प्रथम विश्व युद्ध जब हुआ था तो वो रूस था, ठीक है, रूस जो है इसमें शामिल था। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है, राजस्थान की सांभर झील खाली स्थान झील एक खालिस्तान जल वाली झील है। कैसी जल वाली झील है? तो ये लवणीय झील है, ठीक है, लवणीय झील है जो है साल्ट लाइन जो है इसको झील बोलते हैं, इसमें नमक ज़्यादा होता है। इसके बाद में चर्च द्वारा किसानों से खालिस्तान धर्म के रूप में जो है कर लिया जाता था, उसका नाम क्या था? तो उसको जो हम टाइद बोलते थे, टाइद, टाइल नहीं बोलते थे, टाइद बोलते थे। तो ये आपका टाइद जो है इसका राइट आंसर हो जाएगा। भारत खालिस्तान गोलार्ध में स्थित है, तो भारत कौन से गोलार्ध में स्थित है? तो सभी का आंसर होना चाहिए उत्तरी गोलार्ध में जो है भारत स्थित है, तो उत्तरी इसका आंसर हो जाएगा। इसके बाद जो नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत का संविधान खालिस्तान को लागू हुआ, तो मैं बताया आपको कि 26 जन आपका जो है ये 26।
जून सन 1950 को लागू कर दिया गया था। 26 जन जून सन 1950 को इसको लागू कर दिया गया था, यानी कि पेश कर दिया गया था वहाँ पे, ठीक है। तो ये आपका इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है, जून नहीं होगा, जून तो यहाँ गलत लिखा है, जनवरी होना चाहिए, यहाँ पे जून नहीं है, क्योंकि हम मनाते क्यों छब्बीस जनवरी सन उन्नीस सौ छब्बीस जनवरी को मनाते हैं ना, तो जून नहीं होगा यहाँ पे, जनवरी होगा। इंग्लिश में देखते हैं सही आंसर, यस इंग्लिश में सही आंसर है, ठीक है। तो यहाँ पे जून नहीं होगा, जनवरी होगा, तो जनवरी जो है इसका राइट आंसर होगा। ध्यान रखिएगा आप थोड़ा सा क्वेश्चन जो आपके वार्षिक परीक्षाओं से अर्धवार्षिक हो, नॉन बोर्ड के जितने भी एग्जाम्स होते हैं, नाइन्थ के हों या इलेवंथ के हों, सभी में मिसप्रिंट पाए जाते हैं, तो इसके लिए आपको घबराने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। बाकी टीचर्स आपको बता देते हैं कि भैया इसमें ये मिस्टेक है, इसको सही कर लो। इसके बाद ग्यारहवा जो क्वेश्चन है जिसमें आपसे पूछा गया है सत्य असत्य का चयन करना है, यानी कि आपको ट्रू एंड फॉल्स बताने हैं। नात्सीवाद का उदय जर्मनी में हुआ था क्या? तो हमारा जो स्टेटमेंट होगा ये बिल्कुल आपका कैसा हो जाएगा, ट्रू हो जाएगा, यानी कि सत्य बात है कि नात्सीवाद का उदय जो है, यानी कि राइज ऑफ नाजिम्स जो है जर्मनी में हुआ था, ये तो आपका ट्रू है। ट्रू मतलब मैं आपको राइट करेक्ट आंसर में टिक लगाऊंगा राइट, और जो गलत होगा उसमें कर दूंगा क्रॉस, ठीक है। गेहूं एक खरीफ की फसल है क्या? तो यहाँ पर जो है ये गलत ऑप्शन है, ठीक है ना। गेहूं जो है खरीफ की ना होकर के किसकी फसल है, ये रबी की फसल है। इसके बाद जो नेक्स्ट क्वेश्चन है इसमें पूछा गया भारत के उत्तरी पश्चिमी भाग में शीत ऋतु में होने वाली वर्षा के लिए पश्चिमी चक्रवात विक्षोभ उत्तरदायी है क्या? इसका क्या राइट आंसर हो जाएगा? बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा, ये बोलते हैं हम ट्रू। इसके बाद में कच्चे माल की कार्य, कच्चे माल को कार्यशील पूंजी कहते हैं, यहाँ पे की नहीं होगा, को होगा। कच्चे माल को कार्यशील पूंजी कहते हैं क्या? तो यहाँ पर जो आंसर हो जाएगा ये भी आपका क्या है, कच्चे माल भी आपके कार्यशाल, कार्यशील पूंजी में शामिल होता है, तो इसलिए हम जो इसको बोलेंगे ट्रू, तो इसका भी ये आंसर हो जाएगा सही। इसके बाद जो है बंगाल की खाड़ी के उत्तरी भाग को कोरोमंडल तट कहते हैं क्या? तो यहाँ पर जो है देखो गलत है ये स्टेटमेंट, है ना। उत्तरी भाग को नहीं कहते हैं, उत्तरी भाग को नहीं कहते हैं, किसको कहते हैं? दक्षिणी भाग को कहते हैं। यहाँ पे दक्षिणी जो भाग होगा ये इसका राइट आंसर होगा। तो यहाँ पर जो है उत्तरी भाग जो है गलत इसका आंसर ऑप्शन है। जो आपके प्रश्न है 16 से 20 तक, ये सारे के सारे वेरी शॉर्ट आंसर टाइप हैं। इसमें ड्यूमा क्या है, ड्यूमा क्या है आपका आंसर हो जाएगा इसका, ये रूसी संसद है। इसके बाद जो नेक्स्ट क्वेश्चन है इसमें पूछा गया बहुविधि फसल प्रणाली क्या है? तो बहुविधि फसल प्रणाली को हम बोलते हैं एक वर्ष में एक से अधिक फसल उगाने वाली प्रक्रिया को बहुविधि फसल प्रणाली कहा जाता है। इसके बाद जो नेक्स्ट क्वेश्चन है, धुरी राष्ट्रों के नाम लिखना है आपको। तो धुरी राष्ट्र में जो है आपका जर्मनी है, इटली है, जापान है। इसके बाद जो नेक्स्ट क्वेश्चन है, मानव पूंजी निर्माण में स्वास्थ्य की क्या भूमिका है?
तो इसका आंसर हो जाएगा यहाँ पर स्वस्थ व्यक्ति अपने काम के साथ न्याय कर सकता है, ये होता है स्वस्थ भूमि की भूमिका। और बीसवां जो प्रश्न है, भारतीय संविधान की प्रारूप समिति के अध्यक्ष कौन है, जो आपने अभी अभी मनाया है जो दिवस, इसका नाम था डॉक्टर भीमराव अंबेडकर। ये बी में बी आर जो आपका जयंती था, बी आर अंबेडकर जयंती, उसमें उसके उपलक्ष्य में आपकी जो छुट्टी थी तो वो इसमें आंसर हो जाएगा। तो यहाँ पे बीस नंबर तक के हमने क्वेश्चन कर लिए। बाकी आप देखिए अब इक्कीस से लेकर सत्ताईस तक के क्वेश्चंस जो कि आपके दो अंकीय प्रश्न रहेंगे। भारत में पड़ोसी देशों के नाम जो है आपको बताना है। बहुत सारे पड़ोसी देश हैं, नेपाल है, श्रीलंका है, भूटान है, है ना, ये सारे देश हैं। वर्सराय की संधि से क्या, संधि की क्या शर्त थी ये आपको बता देना है। नेक्स्ट है खूनी रविवार पर टिप्पणी लिख देनी है, बहुत सिंपल सा क्वेश्चन है। भारत की जलवायु को प्रभावित करने वाले कारक कौन कौन से हैं ये बता देना है। भारत के उत्तरी पश्चिमी भाग में जो है लू कब चलती है ये आपको समझा देना है। इसके अलावा यहाँ पर भारतीय संविधान की उद्देशिका की विशेषताएँ क्या-क्या हैं ये बता देना है। प्रच्छन्न और मौसमी बेरोजगारी क्या होती है इसमें अंतर बता देना है। इसके अलावा जो बड़े क्वेश्चन हैं ऐसे टाइप जो होते हैं आपके, जो चार अंकीय प्रश्न पूछे जाएंगे, इसमें आपका भारत में चुनाव लोकतांत्रिक तरीके से होते हैं कैसे, ये आपको बताना है। लोकतंत्र के प्रमुख गुणों और दोषों को आपको बता देना है। इसी में अथवा पार्ट भी दिया गया है। अथवा पार्ट को अगर आप गौर करते हैं तो यहाँ पर जो है फ्रांसीसी क्रांति की प्रमुख घटनाओं का वर्णन कर देना है। और जैसा कि मैंने बताया कि फ्रांसीसी क्रांति के बारे में हम दसवीं क्लास में पढ़ने वाले हैं, उसके लिए हमने आपके लिए थ्री डी वीडियो बना दिया है और वो जल्दी लॉन्च होने वाला है। और निर्धनता उन्मूलन की वर्तमान सरकारी रणनीतियों की चर्चा कर देनी है। इसी में अथवा पार्ट भी दिया गया है जिसका है आपको क्वेश्चन बोला गया है, भारत में निर्धनता के कारण के कारण व निवारण के उपाय जो है आपको बता देने हैं। इसके बाद इकतीसवां जो क्वेश्चन है, निम्न में से किन्हीं दो पर टिप्पणी लिखनी है, जिसमें नेपोलियन के ऊपर लिखना है। नेपोलियन के ऊपर मैंने समझाया, टेंथ क्लास में जैसे ही जाएंगे ना, नेपोलियन के ऊपर पूरा का पूरा मैंने जो भारत का सॉरी यूरोप का जो राष्ट्रवाद उदय चैप्टर है ना, उसमें नेपोलियन को पूरा का पूरा मैंने जड़ से समझाया कि नेपोलियन ने क्या किया था, उसकी क्या खासियत है, सारी चीज़ें उसमें बताई है। दास प्रथा क्या थी, बलिस्तान का किला क्या है, उसके बारे में आपको बता दिया गया है। उसके बाद में भारत के मानचित्र में जो है आपको बता देना है बंगाल की खाड़ी कहाँ है, अरावली पर्वतमाला कहाँ है। तो ये दो चीज़ें आपको जो पूछी गई है इनको बता देना है। तो यहाँ पर यह प्रश्न पत्र आपका समाप्त होता है और इस तरह का प्रश्न पत्र जो है आपका आया हुआ है आज के डेट में। और जैसे भी जो प्रश्न पत्र अगर आप भेजना चाहते हैं, तो जैसे मैंने बताया आपको, उसका पीडीएफ बना करके आप मुझे WhatsApp number eight four six nine zero double two five six eight पर भेज सकते हैं। अगर आपकी इच्छा हो उसके सॉल्यूशंस की तो आप उसको भेज सकते हैं, और वो भी व्हाट्सएप नंबर पे। इसके अलावा इस पर कोई भी कॉल ना करें, कोई रिस्पॉन्स नहीं होगा, क्योंकि ये केवल आपके पेपर सेंडिंग नंबर को जो है यहाँ पे बताया गया है। Thank you very much, have a good day.